iPhone 13 मेरे लिए most excellent but boring phone रहा है। हेलो दोस्तों, मैं iPhone 13 को 20 प्लस डे से यूज़ कर रहा हूँ और इसका मैं mini-review दूंगा एक काइंड ऑफ आपको। आपको बताऊंगा इसके Pros क्या हैं, इसके Cons क्या हैं और क्या आपको iPhone 13 बाय करना चाहिए। और ये भी बताऊंगा कि मैंने पर्सनली 71,000 रुपीज़ में iPhone 13 कैसे बाय किया। यहाँ पे आई बटन में लिंक आ रहा होगा, वहाँ पे जाके भी देख सकते हैं। और इस वक्त अगर iPhone 13 की प्राइसिंग की बात की जाए, एप्पल स्टोर्स में 80,000 रुपीज़ का है, वहीं यूनिकॉर्न स्टोर्स हो गए दिल्ली में, वहाँ पे ये 71,000 रुपीज़ का आपको इस वक्त मिल रहा है। अब बात करते हैं इसके Pros की। ये स्पेसिफिकेशंस नहीं होंगे, ये Pros होंगे जो पर्सनली मेरे केस में थोड़ा ज़्यादा मेरे लिए यूजफुल रहे हैं, ये उस तरह के Pros होंगे। सबसे पहले बात करें प्रोसेसर्स की, हम सबको पता है कितने ही स्टेबल और कितने पावरफुल ए फिफ्टीन बायोनिक चिप्स या बायोनिक चिप्स रही हैं एप्पल की। ये कम से कम दो जनरेशन ज़्यादा आगे रहती हैं एंड्रॉयड से। मतलब एंड्रॉयड के जो एट जेन वन अब आए हैं वो भी एप्पल के एक दो साल पुरानी चिप्स के बराबर ही होते हैं। तो इससे आप पता लगा सकते हैं कि कितने ज़्यादा पावरफुल चिप्स हैं। और मेरे केस में कोई प्रॉब्लम नहीं आई, कोई परफॉर्मेंस में नहीं, थोड़े बहुत लैग हो ज़रूर होते हैं आईफोन्स में, लेकिन हाँ वो स्किपेबल होते हैं, आप उसको नज़रअंदाज कर सकते हो। इस केस में हाँ मैं कह सकता हूँ कि प्रोसेसर वाइज बहुत ही ज़्यादा बढ़िया फ़ोन रहा है ये। अगर अब बात करें बैटरी की, मेरे केस में सेवन प्लस आवर्स का स्क्रीन ऑन टाइम दे रहा है फ़ोन, जो कि बहुत ही बढ़िया बात है। लेकिन हाँ अगर आप एक एंड्रॉयड फ़ोन से आ रहे हैं, आपको इसकी चार्जिंग स्पीड ज़रूर कम लग सकती है, क्योंकि ट्वेंटी वॉट का ही चार्जर है, डेढ़ घंटे से ऊपर लगा देता है चार्ज करने में। लेकिन हाँ इसकी जो बैटरी कैपेसिटी है वो डेफिनेटली एंड्रॉयड से काफ़ी ज़्यादा है, जिनके ए फिफ्टीन बायोनिक चिप्स है काफ़ी ज़्यादा पावर एफिशिएंट चिप्स हैं। आपको लगेगा कि बत्तीस सौ मिली एम्पेयर की बैटरी क्या ही कर सकती है, लेकिन हाँ सात घंटे से ऊपर का स्क्रीन टाइम रहा है, तो बैटरी वाइज भी बहुत ज़्यादा बढ़िया फ़ोन यह रहा है। अब बात करते हैं display की। मुझे इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई, चाहे वो धूप में फ़ोन नीचे यूज़ करना हो, काफ़ी ज़्यादा ब्राइटनेस इनफ है कि आप बहुत अच्छी तरह से देख सकते हैं। और चाहे आपकी तरह रजाई के नीचे चैटिंग करनी हो रात को, हाँ मतलब आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली, चाहे ब्राइटनेस मैक्स पे हो चाहे लो पे हो, इस केस में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। इसके अलावा क्वालिटी की बात करें, क्वालिटी वाइज भी मुझे मैं कह सकता हूँ कि हंड्रेड परसेंट मैंने बेस्ट स्क्रीन अभी तक के फ़ोन की यूज़ किया है, वो यही फ़ोन है। एच डी आर कंटेंट में चाहे ब्राइटनेस हो, मतलब हाँ आपको display में किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। मैं पर्सनली कह सकता हूँ मैं एंड्रॉयड फ्लैगशिप यूज़ कर सका हूँ, वन प्लस एट प्रो है, सैमसंग एस ट्वेंटी एफ ई फाइव जी है, हाँ उसमें से भी मुझे बेस्ट display इसकी अभी तक लगी है। अगर आप एंड्रॉयड से आ रहे हो, आपको लगता है कि पंच होल से या पॉपअप कैमरा से अगर आप आईफोन पे जाओगे तो आपका एक्सपीरियंस ख़राब होगा नॉच के कारण, तो मैं डेफिनेटली कह सकता हूँ ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। आपको एक हफ्ता मैक्सिमम लग सकता है कि हाँ नॉच मेरे लिए ठीक नहीं है, लेकिन आप यूज टू हो जाओगे। उसके अलावा भी अगर रिफ्रेश रेट्स की बात करें, मैं पर्सनली भी वन ट्वेंटी हर्ट्ज से आया हूँ सिक्सटी हर्ट्ज पे, पर मैं कह सकता हूँ मुझे बहुत ही माइनर सा ही महसूस होता है कि हाँ वन ट्वेंटी हर्ट्ज नहीं है। कभी कभी तो मैं बिल्कुल ही भूल जाता हूँ कि वन ट्वेंटी हर्ट्ज नहीं सिक्सटी हर्ट्ज पे फ़ोन रन कर रहा है, क्योंकि एप्पल के एनिमेशंस काफ़ी हद तक बहुत ही स्मूथ रहे हैं। अब बात करते हैं इसके cameras की। ये सबसे मेन रीज़न है कि मैंने iPhone 13 लिया।
जैसे हमने और भी टेक यूट्यूबर्स को देखा कि आईफोन के कैमरास कोई मैच नहीं कर सकता, ये बात सही है। पहले मुझे लगता था कि बढ़ा चढ़ा के बोलते हैं, लेकिन नहीं, आईफोन की वीडियो क्वालिटी को मैं पर्सनली कह सकता हूँ कोई भी एंड्रॉयड फ्लैगशिप नहीं मैच कर सकता। मैंने पर्सनली भी यूज़ करके देखा, आईफोन की वीडियो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बनती है। कभी-कभी तो ऐसे भी होता है कि जो हॉलीवुड बॉलीवुड मूवीज़ होती हैं उसके कुछ सीन्स आईफोन के कैमरा से ही शूट करे जाते हैं, जो कि बहुत बढ़िया बात है एक कैमरा के लिए। तो हाँ, अगर आप वीडियो के लिए कोई भी आईफोन सोच रहे हो, कोई भी आईफोन सोच रहे हो, आपको किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली, स्पेशली वीडियोग्राफी में। अगर इसके लो लाइट परफॉर्मेंस की बात करें, चाहे फ्रंट कैमरा की बात करें, हमने देखा कि ज़्यादातर जो फोन्स होते हैं उनके रियर कैमरा ही ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म करते हैं, फ्रंट नहीं करता। लेकिन हाँ, इस फोन का फ्रंट कैमरा भी बहुत बढ़िया है। मैं INSTAGRAM पेज पे जितनी भी रील्स बनाता हूँ, द टेकपीडिया फॉलो भी कर सकते हैं टेक अपडेट्स के लिए, सारी reels A to Z H D में बनाता हूँ इसके फ्रंट कैमरा से, क्योंकि मुझे काफ़ी लगता है टेन टाइम्स कम से कम बेटर है मेरे पिछले एंड्रॉयड फ़ोन के फ्रंट कैमरा से। आपको कैमरास में कोई भी तरह की किसी भी तरह की दिक्कत नहीं आने वाली। इसके अलावा एक और फीचर्स है इसमें सिनेमैटिक मोड। देखिए मेरे केस में ज़्यादा यूज़फुल नहीं है, लेकिन हाँ अगर वो प्रॉपर यूज़ हो जाए, जो उसकी एज डिटेक्शन प्रॉपर हो जाए और हाँ वो कम से कम 60 एफ पी एस तक रिकॉर्ड करने के लायक हो जाए, तो मैं कह सकता हूँ कि सिनेमैटिक मोड भी स्पेशली सिर्फ और सिर्फ ये पर iPhone 13 सीरीज़ में है, काफ़ी ज़्यादा पावरफुल और यूजफुल हो सकता है। अगर बात करें speakers की, तो मैं कहना चाहूँगा इसकी लाउडनेस बहुत ज़्यादा है। ये एक मिनी स्पीकर के आप मान सकते हैं करीब है। लाउडनेस इसकी काफ़ी ज़्यादा, उसी के साथ साथ इसकी क्लैरिटी होगी, इसकी लाउडनेस होगी, इसकी क्वालिटी होगी, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रही है। speakers के मामले में भी आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। उसके साथ ही I P sixty eight rating है, वायरलेस चार्जिंग्स हैं, मतलब ये सब फोन्स भी इसमें प्रोस हैं। अगली बात करें जो मेरे लिए स्पेशली काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहा है, क्योंकि मेरे पास मैक भी है, आप सबको पता है एप्पल का इकोसिस्टम, चाहे मुझे कॉल करना हो दोनों पे ही कॉल्स आ जाती हैं। अगर मेरा सेम वाईफाई से कनेक्टेड है मैक पे भी फ़ोन पे भी, तो हाँ मैं मैक से भी फ़ोन कॉल को उठा सकता हूँ, जो कि काफ़ी बढ़िया बात हो जाती है। इसके अलावा एयर ड्रॉप, एयर ड्रॉप मुझे काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल लगा है, क्योंकि कोई वायर्स की ज़रूरत नहीं पड़ती और बहुत ही जल्दी आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं कोई भी आपके एप्पल प्रोडक्ट्स के बीच में। उसके अलावा कॉपी पेस्ट, अगर आप मैक में कोई चीज़ कॉपी करते हैं वही आप पेस्ट करते हैं आईफोन पे, ये भी हो जाता है। इसकी दो चार कंडीशन होती है, सेम वाईफाई ब्लूटूथ ऑन। तो हाँ इस केस में मुझे काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल ये चीज़ भी लगी है कैमरा के बाद कि मैं काफ़ी ज़्यादा इकोसिस्टम में आ गया हूँ, बहुत चीज़ें ईजी हो गई हैं मेरे लिए सब कुछ करना। अब बात करते हैं कॉन्स की। देखिए कॉन्स सारे के सारे मेरे पर्टिकुलर यूज़ में रहे हैं, मतलब मैं अपनी तरफ से कॉन्स बता रहा हूँ जो मुझे लगे। सबसे पहले तो अगर आपको ये लग रहा है कि आईफोन अगर आप ले लेंगे, एंड्रॉयड से शिफ्ट कर जाएंगे, तो आप में बहुत ज़्यादा बड़ा जंप आएगा फुल एक्सपीरियंस का। देखिए ऐसा नहीं होता, बहुत ज़्यादा बड़ा एक्सपीरियंस का आपको जंप नहीं मिलेगा, या बहुत बड़ा कोई ऐसी चीज़ नहीं हो जाएगी आपको लगेगा कि आप बहुत जल्दी शिफ्ट हो गए हैं। सबसे मेजर जो आपको लग सकता है वो लग सकता है एप्पल की स्टेबिलिटी। देखिए अगर आप एंड्रॉयड से आईफोन पे शिफ्ट कर रहे हैं तो आपको सबसे बड़ा अगर जंप लग सकता है वो लग सकता है स्टेबिलिटी। जैसे आपने टाइटल में देखा एक्सीलेंट फ़ोन रहा है, पर ये बोरिंग फ़ोन रहा है क्योंकि एक्चुअली एंड्रॉयड के बाद शिफ्ट करने के बाद मेरा जो स्क्रीन टाइम है वो एक्चुअली डिक्रीज हुआ है आईफोन पे, क्योंकि इसमें इतने ज़्यादा कस्टमाइजेशंस नहीं है, इतना ज़्यादा कुछ करने के लिए नहीं है जो हम एंड्रॉयड्स पे कर सकते थे।
तो इस कारण सही में कह रहा हूँ, मेरा सही में स्क्रीन टाइम रिड्यूस हुआ है एंड्रॉयड के बाद। पर हाँ, जितना भी मैंने अभी तक यूज़ किया है उसमें मैं हंड्रेड बाय हंड्रेड पॉइंट्स देना चाहूँगा। speakers हो, बैटरी हो, display हो और स्पेशली cameras हो, स्टेबिलिटी हो, इस सब मामले में बोरिंग ज़रूर है लेकिन पर एक्सीलेंट भी है साथ। एक और आपके लिए कौन हो सकता है, third party application. Third party application इसमें मिलना, इंस्टॉल करना थोड़ा झंझट होता है, तो इससे भी ये एक तरह का आप कौन मान सकते हैं। और हाँ, अगर आपको ऑफिस वर्क ज़्यादा है तो मैं कहूँगा कि आप आईफोन्स को स्किप कर दें, क्योंकि अगर आपको डॉक्यूमेंट्स भेजना है, आपको इसमें बहुत कुछ करना पड़ता है, पहले आईक्लाउड पे सेव करनी पड़ती है, उसके बाद डॉक्यूमेंट भेजना पड़ता है। तो हाँ, अगर आपको ऑफिस वर्क का मैं कहूँगा कि आप इसको स्किप कर सकते हैं। यही थे इसके Cons. ये बहुत ज़्यादा मेरे लिए पर्सनली इतनी ज़्यादा डील ब्रेकिंग नहीं है, लेकिन हाँ ये आपके लिए हो सकते हैं, स्पेशली अगर आप ऑफिस में वर्क करते हैं। अब बात करते हैं Conclusion की, यानी कि फाइनल थॉट्स की। सबसे पहले तो वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। और हाँ, अगर आप टेक से अपडेटेड रहना चाहते हैं, आप मेरे INSTAGRAM पेज को भी फॉलो कर सकते हैं at the rate the tech pedia को। और हाँ, अगर आप सोच रहे थे कि iPhone 13 हम लेने जा रहे हैं तो मैं कहूँगा डेफिनेटली आप ले सकते हैं। और हाँ, आप अगर थोड़े से पैसे सेव करना चाहते हो iPhone 12 भी ले सकते हैं, वो भी काफ़ी बढ़िया डील रही। उससे मेजर डाउनफॉल जो iPhone 12 में हो सकता है वो हो सकता है थोड़ी सी बैटरी उसकी कम है। इसके अलावा आपको iPhone 13 और iPhone 12 में ज़्यादा कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिलता। इसके अलावा मैं आपको एक चीज़ सजेस्ट करना चाहूँगा कि आप कम से कम one twenty eight G B storage लें, सिक्सटी फोर जी बी स्टोरेज लेने की गलती आप ना करें अगर आप स्पेशली लॉन्ग टर्म के लिए फ़ोन को यूज़ करना चाहते हैं। इसके अलावा फुल रिव्यू काफ़ी जल्दी आ रहा होगा, ये मेरा एक मिनी रिव्यू था, फुल रिव्यू भी बहुत ही जल्दी आएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा भी मेड इन इंडिया का बैच iPhone 13 के बहुत ही जल्दी आ रहा है, जिसके बाद आपको छः से आठ हज़ार रुपीज़ का और ज़्यादा डिस्काउंट देखने को मिलेगा। तो हाँ, थोड़ा देख रहे थे तो एक डेढ़ महीना आप और वेट कर सकते हैं। एक और टिप आपको देना चाहूँगा कि अगर iPhone 12 one twenty eight G B और iPhone 13 one twenty eight G B के बीच में आपको दस हज़ार से कम का डिफरेंस मिलता है तो आप डेफिनेटली iPhone 13 के साथ जाएं। इसके अलावा अगर आपको कोई भी डाउट है या आपको कोई भी पॉइंट है तो नीचे कमेंट में लिखना ना भूलें। तो अगली बार मिलेंगे ऐसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.